हे गाइस देखियो एक बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है सर, 2.3 trillion, बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है। अब सोचो जब इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट होता है तो सर वो कंपनियां का जो शेयर होता है, उस कंपनी का जो शेयर होता है उसमें काफ़ी बड़ी तेज़ी देखने को मिलती है। देख लीजिए यहाँ देख सकते हो, बताया जा रहा Adani to invest 2.3 trillion in renewable energy, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी आपको बताया जा रहा। अभी देखिए सर रिन्यूएबल एनर्जी में अदानी के दो बड़े कंपनी हैं सर, एक अदानी पावर हो जाएगा सर और एक अदानी ग्रीन हो जाएगा सर। ये दो बड़े बड़े कंपनी हैं सर, है कि नहीं है? हाँ है। अब अदानी की तरफ से इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट हो रहा है 2.3 trillion. अगर आप देखोगे तो सर इसमें रिलायंस को भी आप ऐड कर दो, क्योंकि सर रिलायंस इंडस्ट्री भी तो अदानी पावर के अंदर बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट कर रहा है, है कि नहीं सर? वो भी बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट कर रहा है। तो किस फील्ड में ये लोग सारा पैसा लगा रहे हैं सर? केवल रिन्यूएबल एनर्जी में सर, केवल रिन्यूएबल एनर्जी में। अब आप सोच लो इतना बड़ा पैसा डाला जा रहा है तो मतलब कुछ बड़ा फ्यूचर में देखने को मिल सकता है कंपनी में। और अभी तक देखो दो टाइप के बिजनेस होते हैं सर, एक बिजनेस, एक बिजनेस जो चल रहा है, ठीक है, वो चलता रहेगा चलता रहेगा, चलो ठीक है भाई चलता रहेगा, ठीक है। लेकिन दूसरा बिजनेस है सर, उनमें अभी और इन्वेस्ट किया जा रहा, और इन्वेस्ट किया जा रहा, और इन्वेस्ट, मतलब इस बिजनेस को सर और बड़ा बनाना है, इस बिजनेस को थोड़ा और बड़ा बनाना है सर, और मोटा पैसा यहाँ से हम निकाल सकते हैं, इस वजह से और ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है। इन्होंने टाइम भी बोल रखा है सर कि Adani group will invest about 2.3 trillion, यहाँ पर बताया जा रहा है थ्रू 2030 इन इंडिया, ठीक है। तो अगर आप 2030 तक, जैसे कि होता क्या है कि कुछ लोग अदानी मतलब शेयर्स खरीद लेते हैं, मैं यहाँ पर आपको खरीदने बेचने के लिए रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, बिल्कुल नहीं, बस आपको बस ये बता रहा हूँ कि सर कुछ लोग होते क्या है कि खरीद लेंगे स्टॉक्स, भाई छः महीने हो गए सर स्टॉक्स में कोई मूवमेंट नहीं हुआ, स्टॉक बेच देंगे, एक साल हुआ परेशान हो जाते हैं लोग। लेकिन कंपनी बोलती है कि भाई 2030 तक हम ये पैसा डालने वाले हैं। कहने का मतलब है कि कंपनी जिस तरीके से लॉन्ग टर्म का प्लानिंग कर रही है उसी तरीके से अगर आप चलोगे तो ही कुछ अच्छा होगा, ऐसा है। जहां पर बताया जा रहा है renewable energy expansion and solar and the wind manufacturing capacity, ये सारी चीज़ों को सोलर पे और विंड पे ये ज़्यादातर ध्यान दे रहे हैं सर। सोलर और विंड ये दो बहुत बड़ी मतलब समझ सकते हो चीज़ है रिन्यूएबल एनर्जी, रिन्यूएबल सेक्टर के अंदर में, जिसके ऊपर ज़्यादा मोटा पैसा खर्च किया जाता है। यहाँ पर और डिटेल में ये लोग बोल रहे हैं कि भाई अदानी जो है इंडिया का लार्जेस्ट रिन्यूएबल एनर्जी कंपनी देखने को मिलेगा। इंडिया में केवल एक ही कंपनी रहेगी सर, वो रहेगा अदानी, ठीक है। यहाँ पर इसी वजह से इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट ये लोग कर रहे हैं यहाँ पर, इसी वजह से, ताकि बताया जा रहा है कि ये लोग काफ़ी मतलब बड़े लेवल पे इलेक्ट्रिसिटी फ्रॉम देख सकते हो, generate electricity from solar wind power बहुत बड़े लेवल पे जनरेट करेंगे। बताया जा रहा है थर्टी गीगावाट बहुत बड़ा होता है सर, ठीक है। मेगावाट होता है सर, एक मेगावाट होता है, एक गीगावाट, तो गीगावाट बहुत बड़ा होता है सर। तो थर्टी गीगावाट बात कर रहे हैं कि ये लोग इतना करेंगे फ्रॉम टू गीगावाट।
जो मैं आपको बोलूँगा लगभग बहुत बड़ा टारगेट है सर इनका, बहुत का मतलब बहुत ही बड़ा टारगेट है। अगर ये इतना कर देते हैं तो समझो मतलब कि इंडिया में इनका नाम बहुत बड़े लेवल पर चला जाएगा, ठीक है। वर्ल्ड में भी बहुत सारे कंपनी को टक्कर देना स्टार्ट कर देंगे। और बताया जा रहा another fifty thousand crore in six to seven gigawatt similar project. तो इस तरीके से सिमिलर प्रोजेक्ट में और भी लगभग काफ़ी बड़ा पैसा इन्वेस्ट करने वाले हैं। जैसे हमारी देश की जो सरकार है, हमारा देश के अंदर अगर आप देखोगे तो गवर्नमेंट का कुछ कुछ अपना एक टारगेट होता है। वहाँ पर आपको बताया जा रहा है corporate in the countries which is यहाँ पर देख सकते हो targeting to generate 500 gigawatt electricity from non fossil fuels जो होता है ना सोर्स बाई 2030 तक, तो 2030 तक। और बताया गया है कि भाई 2070 तक भाई नेट जीरो इमिशन हमें कर देना है इसको 2070 तक। तो जितने भी रिन्यूएबल वाले स्टॉक्स हैं वो आने वाले मान लेते हैं कि 2070 तक वो चलते ही रहेंगे सर, ऐसा रहेगा। तो अदानी के लिए सर अदानी ग्रीन जो कंपनी है ये बहुत बड़े लेवल में काम कर रही है सोलर के लिए सर और विंड टरबाइन के लिए बहुत बड़े लेवल में काम कर रही है सर। और देखोगे ये कंपनी जिस स्पीड से गिरा था सर उसी स्पीड से ये कवर भी हो गया। हालांकि हिंडनबर्ग के जब रिपोर्ट आया तो स्टॉक यहाँ पर था और आज भी देखते हो तो सर यहाँ पर ही है, मतलब जहाँ से गिरना स्टार्ट किया था आज वहाँ पर ही आके बैठा हुआ है सर। तीन परसेंट हालांकि ऊपर ही देखने को मिल रहा। तो हिंडनबर्ग की तरफ से जो भी रिपोर्ट आया था सर वो लगभग अब समझो कि वो समाप्त हो चुका है। और सर आज भी लगभग कंपनी का वैल्यू थ्री लाख करोड़ है। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि सर सब कुछ ठीक है लेकिन कंपनी का पी रेशियो देखिए अब कुछ ज़्यादा ही है, 200 से भी ऊपर है, two hundred twenty, two hundred nineteen point eight nine. समझने की कोशिश कीजिए, ये, ये जो है ना सर ये आज के वैल्यूएशन के हिसाब से बताया जा रहा है, ठीक है, आज के वैल्यूएशन के हिसाब से बताया जा रहा है। लेकिन, लेकिन, लेकिन ये कंपनी जो है ना वो क्यों इतना महंगा मिल रही है, क्योंकि इनको पता है कि फ्यूचर में हमारा डिमांड बढ़ने ही बढ़ने वाला है भाई। जिस तरीके से हमारे कंपनी के अंदर इतना इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है, इतना लोन लेके लगभग, अ, काफ़ी बड़े-बड़े प्रोजेक्ट किए जा रहे हैं और फ्यूचर में हमारा ये, ये टारगेट है, इस वजह से इनको पता है कि भाई हमारा जो मार्केट कैप का जो टारगेट है भाई वो कम से कम तो 10 लाख करोड़ का है सर, लेकिन हम अभी मिल कितने में रहे हैं, 3 लाख करोड़ का, लेकिन हमारा टारगेट कितना है, 10 लाख करोड़ का। तो 10 लाख करोड़ में से चाहे जो भी हो 7 लाख करोड़ का तो मार्केट कैप हमें अचीव कर ही लेंगे। उस हिसाब से पी अगर आप देखें तो सस्ता मिल रहा, लेकिन क्योंकि ये हमारा फ्यूचर टारगेट है, इस पर हम लगभग जो है रोड मैप बना के काम करना स्टार्ट कर दिए हैं, that is implement, ठीक है, जो इंप्लीमेंट करना स्टार्ट कर दिया है इन लोगों ने, लेकिन फिर भी क्या उनका प्रॉफिट आया है, नहीं आया सर। तो जब तक प्रॉफिट नहीं आएगा तब तक सर पी रेशो सस्ता नहीं होगा। लॉजिकली मैं आपको बता रहा हूँ, कंपनी को जो प्रॉफिट आएगा तो पी रेशियो अपने आप सस्ता हो जाएगा सर, अपने आप सस्ता होगा। और यहाँ पर देखिएगा तो सबसे बड़े लेवल में सर सोलर के लिए बहुत ज़्यादा काम करते हैं, और जिस तरीके से अदानी ग्रुप में बोला जा रहा है इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट किया जाएगा, तो मतलब साफ साफ पता चलता है कि भाई अदानी के ग्रीन वाले कंपनी में कुछ ज़्यादा ही बड़ा आपको लगभग जो है एडवांटेज आपको देखने को मिल जाएगा। सोलर से रिलेटेड सर ये कंपनी बहुत बड़े लेवल में काम करता है, बहुत का मतलब बहुत बड़े लेवल में काम करता है। उसके बाद सर अदानी का पावर, इसमें तो अगर आप देखोगे तो रिलायंस इंडस्ट्री ने भी सर इसमें काफ़ी बड़ा हिस्सेदारी खरीद लिया ऐसा।
तो अब ये एक अच्छी बात है भाई कि रिलायंस ने यहाँ पर हिस्सेदारी खरीद लिया। अब रिलायंस की भी ये कंपनी मानी जा रही है। ये तो सर ऐसे भी ऑल टाइम हाई चलने को मिल रहा है। ये भी ढाई लाख करोड़ की कंपनी हो ही चुकी है सर, देख लीजिए ढाई लाख करोड़। अगर यहाँ से स्टॉक्स अगर केवल भी बीस तीस परसेंट भी दौड़ता है, बीस परसेंट ही मान लेते हैं, बीस परसेंट नहीं सर पंद्रह परसेंट मान लेते हैं, ये चले जाने तो बीस परसेंट, तो सर ये कंपनी जो है तीन लाख करोड़ के आजू बाजू हो जाएगा। तो ये कंपनी भी तीन लाख करोड़ का टच कर सकती है। और इसका पी रेशियो देखो तो कितना सस्ता है सर, केवल टेन के बाजू में देखने को मिला। मतलब इससे साफ साफ पता चलता है कि कम से कम तो पी लगभग सर थर्टी होना चाहिए, तो कंपनी यहाँ से तीन गुना आराम से हो सकती है, इस हिसाब से पता चलता है। इसी वजह से सर रिलायंस ने इस कंपनी में हिस्सेदारी खरीदा, इसी वजह से। और पावर के सेक्टर में सर ये कंपनी बहुत बड़े बड़े लेवल में काम कर रहा, चाहे चार्जिंग चार्जिंग स्टेशन से रिलेटेड हो और चाहे इलेक्ट्रिक से रिलेटेड हो सर, बड़े लेवल में ये काम कर रहा। और पूरा आधा से ज़्यादा तो सर मुंबई को केवल एक कंपनी जो है इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करेगा। मुंबई मतलब बहुत बड़े लेवल में अगर आप देखोगे तो वहाँ पर मतलब इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत होती है सर, हर जगह बहुत ज़्यादा कंजप्शन होता है। तो वहाँ पर सर इस तरीके की कंपनियाँ जो हैं उभर के बाहर आएगी। तो मुझे लगता है कि बहुत बड़े लेवल में काम होगा इस ऐसी कंपनियों में और बड़ा बड़ा इन्वेस्टमेंट हो, हो होना स्टार्ट हो रहा है। तो सारे कंपनियों के क्वार्टर रिजल्ट के एक्टिविटीज़ पर नज़र रखिएगा, मुझे ऐसा लगता है। ये कोई रिकमेंडेशन एडवाइस नहीं दे रहा हूँ कि आप खरीद ही लो करके, ठीक है, क्योंकि कल के डेट में थोड़े बहुत गिर जाता है तो लोग घबरा जाते हैं। और अदानी जी की तरफ से बोला जा रहा है कि 2030, लेकिन सर लोग रुक नहीं पाते हैं, फाइव ईयर सिक्स ईयर या सेवन ईयर तक पेशेंस नहीं रख पाते हैं, तो इस वजह से शॉर्ट टर्म में उनको नुकसान हो जाता है। और ये खबर भी आ रखी है कि अभी ही इन लोगों ने प्लान कर रखा है भाई सेवन लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट कर रहा है आने वाले दस सालों में सर। सेवन लाख करोड़ सर, मैं आपको बता दूं एक लाख करोड़ अगर अगर कोई कंपनी हो जाती है ना तो ये बहुत बड़ी खबर होती है इंडियन स्टॉक मार्केट में। भाई ये इंसान तो भाई कंपनी बनाने की नहीं बात कर रहा, ये सात लाख करोड़ रुपए तो सर केवल इन्वेस्ट करेगा। मतलब कम से कम तो ये सोचा हुआ कि भाई तीस लाख करोड़ की कंपनी बनाना है, सोच लो, है कि नहीं। इनकी सारी कंपनी बीस आराम से समझो कि पंद्रह लाख करोड़ की तो अभी हो जाएगी सर, ऐसा, और इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट करके तो समझो कि इनका फ्यूचर प्लान है। कितने लोगों को लगता है कि अदानी के कौन से कंपनी सबसे ज़्यादा जो है फ्यूचर में अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, कितने लोगों को कौन से कौन सी कंपनी लगता है? आप अपना रीज़न के साथ कमेंट लिख सकते हो कि भाई मुझे जो है अदानी गैस अच्छा लगता है, मुझे अदानी विल्मर अच्छा, जो जो भी आपको जो भी अच्छा लगता है आप अपने हिसाब से कमेंट करके बताइए कि मेरा फेवरेट ये है और मुझे ये इस वजह से अच्छा लगता है और मैंने इतने लो प्राइस में ख़रीद रखा है। आप कमेंट करके बता सकते हैं ताकि दूसरों लोगों को पता चले सर, और हो सकता है तो जो ज़्यादातर कमेंट रहेंगे तो मैं उसके ऊपर फिर वीडियो भी बना दूंगा सर, ऐसा रहेगा।